कोआला पेड़ पर रहने वाले जानवर हैं, जो ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी हैं। वे सबसे प्रतिष्ठित ऑस्ट्रेलियाई जानवरों में से एक हैं और अक्सर कोआला भालू के रूप में जाने जाते हैं। हालाँकि कोआला भालू, कोआला इन हिंदी बिल्कुल नहीं है। वे अपने चुस्त रूप और नींद के व्यवहार के लिए जाने जाते हैं। कोआला एक दिन में 2.5 पाउंड खाना खाएगा। कोआला के युवा को शावक कहा जाता है। कोआला केवल दुनिया में एक जगह पर रह सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया। कोआला के युवा जीवित पैदा होते हैं। कोयलें मां से दूध पीती हैं। कोआलास आठ से अधिक दिनों के लिए अपने पेट में भोजन रख सकते हैं। कोआला के बड़े कान और एक बड़ी नाक है। एक समय में एक शावक पैदा होता है। कोआला में बहुत मोटी फर है। वे नीलगिरी के पेड़ों में रहते हैं और सोते हैं। यह गर्म, हल्का और सूखा है। कोआला देखने में भले ही छोटा हो, लेकिन कोआला के दांत बहुत तेज होते हैं और बहुत तेज पंजे होते हैं। कोआला शावक जन्म के समय अंधा होता है। वे गर्मजोशी से भरे होते हैं। कोआला का क्षेत्र छोटा होता जा रहा है क्योंकि लोग पेड़ों को काट रहे हैं और उन पर खेत बना रहे हैं। कोआला की छाती ग्रंथि स्राव में 40 यौगिक हैं। कोयलस वास्तव में नीलगिरी के 600 किस्मों में से केवल 30 से प्यार करता है। कोआला ऑस्ट्रेलिया के पूर्वी तट पर रहते हैं।
यह अपने पंजों का उपयोग शाखाओं को पाने और पत्तियों को प्राप्त करने के लिए करता है। कोआला जैसे जानवर 25 मिलियन से अधिक वर्षों के बाद वापस आते हैं। कोआला लुप्तप्राय हुआ करता था, क्योंकि लोग कोयल को उसके फर के लिए मार देते थे। कोआला लगभग तीन सौ चार इंच लंबे हैं। गर्मियों में कोआला नस्ल कोआलास 20 या अधिक वर्षों के लिए रहते हैं।
एक महीने के बाद शावक एक सेमी है लंबा। कोआला लगभग पांच दशमलव पांच महीने में पहले थैली छोड़ता है, स्थायी रूप से लगभग आठ महीने में। कोयल के शरीर के नीचे के भाग पर सफेद और उसके शरीर के बाकी हिस्सों पर ग्रे रंग होता है। कोआला का उपनाम एक मूल निवासी है। कोआलास में दो विपरीत अंगूठे का मुर्गा है। इसका वजन केवल पांच दशमलव पांच किलोग्राम है। कोआला इन दो क्षेत्रों के बीच पाए जाते हैं। कोआलास 19 घंटे तक सोते हैं। जीवन काल 12 प्लस वर्ष, जंगली 16 प्लस वर्ष, कैद। सबसे बड़े कोलों का वजन 10 किलोग्राम से अधिक होता है। कोआला पेड़ से पेड़ तक जाता है और पत्तियों को प्राप्त करने के लिए पेड़ों पर चढ़ता है। जब यह पैदा होता है तो कोआला बहुत छोटा होता है। वयस्क कोआला 25 से 30 इंच लंबी होती है। कोआला एक दलदली स्तनपायी है। सत्रह सौ अंठानवे में koala was described by westerners.
कोआलास 15 मिनट एक दिन हैंगिंग आउट खर्च करते हैं। यह विक्टोरिया में पाए जाते हैं, जबकि सबसे छोटा उत्तरी क्वींसलैंड में रहता है।
जब यह पैदा होता है तो कोआला बहुत छोटा होता है। वयस्क कोआला 25 से 30 इंच लंबी होती है। नवजात शिशु क्लोअका से थैली तक क्रॉल करता है और अपने विकास को पूरा करने के लिए एक निप्पल से जोड़ता है। कोआला केवल नीलगिरी के पत्तों को खाता है और यह बहुत सारी पत्तियों को खाता है। यह पत्तियों की तरह खुशबू आ रही है। कोआलास केवल 30 दिनों के बाद पैदा हुए हैं। जब वे गर्भ धारण कर रहे हैं, कोआला मां के पास एक थैली है।
एकल युवा का वजन लगभग एक पांच औंस है। कोआला का वजन 15 से 30 पाउंड है। 1924 तक कोआलास दक्षिण ऑस्ट्रेलिया में विलुप्त हो गए। कोआला शावक पांच महीने तक मां की थैली में रहता है। कोबा खरगोश की तरह तेज दौड़ सकता है। कोआलास एक दिन में 20 घंटे नींद से सोता है।